Hello everyone, welcome to wifistudy which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस क्विज वीडियो में हम देखने वाले हैं जीके के टॉप 20 क्वेश्चन जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जा चुके हैं। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और इन 20 क्वेश्चंस में से आप कितने सही कर पा रहे हैं आप अपना स्कोर नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा इस वीडियो को देखने के बाद। और ये वीडियो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो पूरा एंड तक देख लेना। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। और जो भी स्टूडेंट अनअकैडमी प्लस पर कंप्लीट तैयारी करना चाहते हैं दोस्तों किसी भी एग्जाम की, देखिए एसएससी से लेके यूपीएससी तक सारे एग्जाम अनअकैडमी पर कवर कराए जाते हैं। तो आप जब भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करेंगे तो आपको एक रेफरल कोड की जरूरत होती है जिससे कि आपको फीस में डिस्काउंट मिल जाता है। जो आप पेमेंट करते हैं उसमें आपको डिस्काउंट मिल जाता है और डिस्काउंट कोड है स्टडी टेन, इस कोड को यूज करेंगे तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाता है। ठीक है, इसके बाद दोस्तों देखिए सारे नए कोर्सेज अभी टॉप एजुकेटर के स्टार्ट हो रहे हैं 18 अगस्त से, और आपको ऑफर भी मिल रहा है अभी अगस्त ऑफर, जिसमें आपको 1 और 2 ईयर के साथ में 3 और 6 मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। तो आप ज्वाइन करेंगे अभी अगस्त में तो आपको ये चीज़ फ्री में मिल जाएगी 3 और 6 मंथ का। ठीक है, और देखिए कॉम्बैट में एनरोल कर लीजिए क्योंकि संडे को आप एक बहुत अच्छा प्राइस भी जीत सकते हैं, जिसमें आप आ, ये संडे टू संडे होता है, 50 मिनट में 40 क्वेश्चन होते हैं इस एसएससी कॉम्बैट में, और ये आपको ज्वाइन करना है ज़रूर से। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और इसमें आपको कोड की ज़रूरत होती है यहाँ पर भी, और कोड आपको डालना है study ten, S T U D Y one zero. ठीक है भाई, तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को और पूरा एंड तक देखिएगा। दोस्तों आज की वीडियो का पहला क्वेश्चन है, लंबाई के अनुसार चीन की सबसे लंबी नदी कौन सी है? अगर आपको किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना भूलिएगा मत। देखिए चीन की सबसे लंबी नदी है यांगजी नदी, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, ये एशिया की भी सबसे लंबी नदी है, और अगर वर्ल्ड में बात किया जाए तो ये दोस्तों वर्ल्ड की तीसरी सबसे लंबी नदी है, तो यह भी आपको याद रखना है। चले जी दूसरा क्वेश्चन, पृथ्वी की 3 संकेंद्रीय परतों की दूसरी परत का नाम क्या है? पृथ्वी की 3 संकेंद्रित परतों की दूसरी परत का नाम क्या है दोस्तों, जल्दी बताइए। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा सीमा, यानी कि B is the right answer. तो यह क्वेश्चन आपसे कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। दोस्तों तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? तो दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? पहली तो आप सभी को पता है माउंट एवरेस्ट है, दूसरी दोस्तों आपकी है गॉडविन ऑस्टिन, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत यदि किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकार अधिकार का उल्लंघन होता है तो वह उच्च न्यायालय जा सकता है? किस आर्टिकल के तहत, ये आपको बताना है। मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा आर्टिकल 226 यानी कि 226 के तहत। तो यह आपको याद रखना है। मेरे प्यारे दोस्तों, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? सदाबहार क्रांति किस क्षेत्र से संबंधित है? Evergreen revolution is related to which field? तो दोस्तों ये रिलेटेड है एग्रीकल्चर से यानी कि कृषि से। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सही रूप से मेल खाता है? बिल्कुल सही आंसर किया है आपने। यहाँ पे पूछा है which of the following is correctly matched. तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की थी, तो राइट आंसर आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पार्थिव ग्रह नहीं है? तो राइट आंसर हो जाएगा शनि ग्रह, यानी कि option D is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू पर्पट्टी की प्लेटों की सीमाएं कमजोर क्षेत्र हैं जिन्हें खालिस्तान क्षेत्र कहा जाता है। तो दोस्तों इन्हें कहा जाता है भूकंपी क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन आपका बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी झील अफ्रीका महाद्वीप में भूमध्य रेखा पर स्थित है? देखिए अगर क्वेश्चन का आंसर पता होगा तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताते रहना भाई, ठीक है। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा विक्टोरिया झील। Right answer is option B, Victoria झील is the right answer. Next question है, दो देशांतर रेखाओं के बीच के क्षेत्र को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? बिल्कुल सही है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दो देशांतर यानी कि longitude lines known by which of the following name. दो uh, देशांतर रेखाओं के बीच के क्षेत्र को कहा जाता है दोस्तों गोर, यानी कि बी आपका राइट आंसर होगा।
दोस्तों सेवनटीन नाइनटी, सॉरी, 1789 में टीपू सुल्तान को तीसरे मैसूर युद्ध में किसने हराया था? तो ये हराए गए थे दोस्तों लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा। ठीक है, टीपू सुल्तान को लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा हराया गया था, यह आपको याद रखना है। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस शताब्दी के बाद दक्षिण भारत में भूमि दान करने की प्रथा बहुत लंबे समय तक चली? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों आठवीं, एट्थ सेंचुरी के बाद, तो यह आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस वर्ष में भारतीय सैनिकों के लिए समुद्री यात्रा अनिवार्य कर दी गई थी? तो राइट आंसर हो जाएगा 1857 एडी, यानी कि सी राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से किसने भारत में पहला नियमित न्यायपार संघ संचालित किया था? तो मेरे प्यारे दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बीपी वाडिया, यानी कि B is the right answer. दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने प्रसिद्ध कविता सरफरोशी की तमन्ना लिखी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा बिस्मिल अजीमाबादी, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा ए राइट आंसर वही। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट है 1928 में कलकत्ता में अखिल भारतीय कार्यकर्ता और किसान पार्टी के अध्यक्ष कौन चुने गए थे? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बिल्कुल सही दोस्तों मुजफ्फर अहमद, यानी कि D is the right answer. अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पहले जी ट्वेंटी लीडर समिट का आयोजन कब किया गया था? दोस्तों 2008 में किया गया था, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी रहने वाला है। घाटे के वित्तीय पोषण का मतलब सरकार खालिस्तान से पैसा उधार लेती है।
तो deficit financing means the government borrow money from the, अब देखिए यहाँ पे कुछ स्टूडेंट अलग अलग आंसर लगाएंगे, कुछ आईएमएफ लगाएंगे, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस लगाएंगे, but the right answer is Reserve Bank of India. ठीक है, इनके पास जाने से पहले तो आरबीआई के पास जाएंगे ना, तो ये आपको याद रखना है। और ये इसलिए मैं बोल रहा हूँ क्योंकि पहले भी मैंने एक, एक बार एक क्वेश्चन पूछा था, उसमें आपने बहुत सारे स्टूडेंट ने गलत आंसर लगाया था। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे महात्मा गांधी का राजनीतिक गुरु माना जाता है? तो महात्मा गांधी जी का राजनीतिक गुरु माना जाता है दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले को, यानी कि बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा, ये आपको याद रखना है। भारतीय संविधान का कौन सा भाग नगर पालिकाओं से संबंधित है? तो which part of the Indian constitution deals with the municipalities, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पार्ट नाइन ए, यानी कि डी आपका सही आंसर होगा भाई। ठीक है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आपको ये सेशन यहाँ तक देखा आपने, बढ़िया लगा है तो लाइक कर देना, और लाइक करना मत भूलिए भाई, जो भी स्टूडेंट अभी देख रहे हैं लाइक भी करते चलिए। ठीक है
दोस्तों, सबसे पहले तो आप मुझे ये बताइए कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन रखिए ताकि वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। और मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अपना ख्याल रखिए। और किसी को भी Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है तो ये कोड आप यूज कर सकते हैं, study ten without any space. चलिए भाई, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye, take care everyone.